Good morning everyone. आज हम देखेंगे chapter 24 drugs acting on respiratory system का पार्ट वन, जिसमें हम देखेंगे what is bronchial asthma. Bronchial asthma समझने से पहले हम ब्रोंकाई समझ लेते हैं। ब्रोंकाई क्या होता है? Nothing but a passage for your inhalation of oxygen and excretion of your carbon dioxide from your body. तो ये nothing but a exchange of airs का पैसेज है जो कि हमारे लंग्स में प्रेजेंट होता है ब्रोंकाई। उसका फर्दर बाइफर्गेशन होता है ब्रोंकियोल्स में, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी। उसके बाद आपका अल्वियोलर ड्रक डक्ट आता है और उसके बाद अल्वियोलाई आता है। इसके बाद ये जो चीज़ है वहाँ पे आपकी पल्मोनरी आर्टरीज भी होती है जो कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लाती है, जिसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड होता है। और हम जब इनहेल करते हैं ऑक्सीजन को तो वो oxygen through this bronchi into bronchiole and further जो भी चैनल है वहाँ पहुँचते हैं और एक्सचेंज होता है कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन के बीच में, जिसकी वजह से जो ऑक्सीजन है वो हमारे आर्टरीज में जाता है और फर्दर जो है हमारा ब्लड ये ऑक्सीजनेटेड होता है और ये ऑक्सीजन वेरियस ऑर्गन, टिश्यू और सेल को जाते हैं, जिसके वजह से सेल का रेस्पिरेशन होता है और सेल जो है ये प्रॉपरली फंक्शन करता है। जैसा कि हमें पता है ऑक्सीजन ये हमारे लिए कितना ज़रूरी है। अब हम समझते हैं ब्रोंकियल अस्थमा। ब्रोंकियल अस्थमा क्या होता है? तो bronchial asthma is a clinical syndrome. ये ब्रोंकियल अस्थमा जो है ये एक सिंड्रोम है। Syndrome means it's a bunch of symptoms जो कि कैरेक्टराइज कैसे करेंगे? By paroxysmal dyspnoea. Dyspnoea means अचानक से सडन अटैक आ जाएगा कि जिसके वजह से हमें सांस लेने में तकलीफ होगी, सांस लेने में तकलीफ होगी। उसके अलावा wheezing due to increase in airway resistance. Wheezing means whistles जैसा, मीन्स सीटी जैसा आवाज आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि हमें सांस लेने में तकलीफ हो रहा है। सांस का मीन्स ऑक्सीजन लेने में as well as carbon dioxide हमें बाहर निकालने में जो तकलीफ हो रहा है due to narrowed bronchi. Narrowed bronchi means bronchi जो है वो जिसका पैसेज जो बड़ा था, नॉर्मल था, वो नैरो हो गया, मीन्स छोटा हो गया, जिसके वजह से हमें सांस लेने में तकलीफ हो रही है एज वेल एज सांस लेते समय आवाज़ आ रही है। तो ये एक कैरेक्टरिस्टिक है आपके ब्रोंकियल अस्थमा का और ये एक बंच ऑफ सिम्टम्स है जो कि अचानक से आते हैं कोई पर्सन को जिसको कोई चीज़ का एलर्जी हो, या फिर वो हम आगे देखते हैं किस वजह से ब्रोंकियल अस्थमा होता है। तो bronchial asthma nothing but a syndrome, और हम बोल सकते हैं it's a bunch of symptoms, जिसमें कि हमें सांस लेने में तकलीफ होगा और सांस लेते वक्त हमारे एक विसल जैसा आवाज़ प्रोड्यूस होगा और पेशेंट का में एक विसल जैसा एक आवाज़ प्रोड्यूस होगा क्योंकि उसे तकलीफ हो रहा है सांस लेने में as well as carbon dioxide को एक्सक्रीट करने में। The narrowing of bronchi is due to bronchospasm and edema of bronchial mucosa. तो ये जो नॉर्मल ब्रोंकाई होता है, जब हमारी सांस नॉर्मल चलती रहती है तो ब्रोंकाई में ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं होता, बट जब प्रॉब्लम होता है तो ब्रोंकाई का जो डायमीटर है वो कम हो जाता है और नैरो हो जाता है। किसके वजह से? ड्यू टू ब्रोंकोस्पाज्म। अब ये ब्रोंकोस्पाज्म वेरियस रीजन की वजह से होता है, वो रीजन हम आगे देखते हैं। इसके अलावा एडेमा ऑफ ब्रोंकियल म्यूकोजा। अब एडेमा ऑफ ब्रोंकियल म्यूकोजा, जो म्यूकस मेम्ब्रेन है वहाँ पे जो है फ्लूइड का सिक्रीशन ज़्यादा होने लगता है, जिसकी वजह से ब्रोंकाई का जो डायमीटर है वो कम हो जाता है और हमें सांस लेने में तकलीफ होता है। Asthma have continuous hyper reactivity of the bronchi which constrict due to allergen. तो अस्थमेटिक पेशेंट में कंटिन्यूअस हाइपर एक्टिविटी होता है ब्रोंकाई का, मीन्स ब्रोंकाई इतना सेंसिटिव होता है और हाइपर एक्टिव होता है कि उसे थोड़ा सा भी कोई चीज़ डिस्टर्ब कर दिया तो वो उस पर रिएक्ट होता है, मीन्स म्यूकोजल एडेमा होने लगेगा या फिर वो अपना साइज नैरो कर देगा। तो ये चीज़ जो है ये अस्थमेटिक पेशेंट में होती है कि उनका जो ब्रोंकाई है वो स्पेशली हाइपर एक्टिव होता है। किसको होता है? मोस्टली एलर्जन को, मीन्स फॉरेन मटेरियल को, जैसा कि डस्ट हो गया, किसी को डस्ट पसंद नहीं है, या फिर किसी को कोई केमिकल का स्मेल आने से अस्थमेटिक अटैक आ जाएगा, मीन्स सांस लेने में तकलीफ होगा। तो एलर्जन की वजह से भी उनका ब्रोंको ब्रोंकाई जो है वो कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाता है और जो एयरवे का जो पैसेज है वो नैरो हो जाता है, जिसकी वजह से हमें सांस लेने में और पेशेंट को सांस लेने में तकलीफ होता है। इसके अलावा physical and chemical irritants, physical और केमिकल इरिटेंट्स, अगर हम कोई कंपनी में काम कर रहे हैं या फिर कोई एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, वहाँ पे कोई इरिटेंट है जो कि ब्रोंकाई को, जो म्यूकस मेम्ब्रेन है उसको स्टिमुलेट करता है, जिसकी वजह से म्यूकसल एडेमा प्रोड्यूस होता है और ब्रोंकाई नैरो होने लगता है। तो ऐसे भी कुछ फैक्टर है कि जिसकी वजह से अस्थमेटिक अटैक आने के चांसेस है। इसके अलावा हमें रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन होगा, स्पेशली ब्रोंकाई में अगर इस पे इन्फेक्शन हो गया, जिसके वजह से हमारा इम्यून सिस्टम उस पर एज ए डिफेंस मैकेनिज्म करके रिएक्ट हो गया और उसके वजह से वहाँ पे म्यूकस सिक्रीशन बढ़ गया, तो भी हमें सांस लेने में तकलीफ होता है। उसके बाद psychological and hereditary factor. Psychological means psychologically disturb कोई पेशेंट है और वो कुछ ज़्यादा ही डिप्रेस हो गया है या फिर ज़्यादा ही ओवर कॉन्शियस हो गया है या फिर डर गया है कोई चीज़ की वजह से साइकोलॉजिकली, तो उसमें भी अस्थमेटिक अटैक आने के चांसेस है, उसे सांस लेने में तकलीफ जाएगा। उसके अलावा हेरिडिटरी फैक्टर, ये फैमिली टू फैमिली डिपेंड करता है कि भाई उनका जीन्स और डीएनए जो है वो किस टाइप से बना हुआ है, तो इसके वजह से भी अस्थमेटिक अटैक आ सकता है। तो ये ये हेरिडिटरी फैक्टर है, मीन्स अगर पेरेंट्स में किसी को अस्थमा है तो अल्टीमेटली उनके बच्चों को भी अस्थमेटिक अटैक आने के मोस्टली चांसेस रहते हैं। The asthma may be considered as extrinsic when it is associated with family history of allergies and usually attend episodic form. तो अस्थमा को हम एक्सट्रिंसिक कब बोलेंगे? जब ये एसोसिएटेड रहेगा with family history of allergy. Means family में अगर पेरेंट्स को कोई चीज़ का एलर्जी है, समझ लीजिए डस्ट का एलर्जी है या फिर कोई और चीज़ का एलर्जीज है, केमिकल का एलर्जी है या फिर कोई वेजिटेबल का एलर्जी है, बहुत से लोगों को होता है, तो उसका फैमिली हिस्ट्री में अगर एलर्जीज का कोई चीज़ है तो उसे हम कब कहेंगे एक्सट्रिंसिक काइंड ऑफ अस्थमा और ब्रोंकियल अस्थमा। और ये जो होता है ये अल्टीमेटली एपिसोडिक फॉर्म में होता है। एपिसोडिक फॉर्म में मीन्स जब भी वो पेशेंट वो पर्टिकुलर मटेरियल और एलर्जन को एलर्जन के कांटेक्ट में आता है और एलर्जन के कांटेक्ट में आ गया तो ही उसे अटैक आता है, नहीं तो नहीं आता है। तो ये डिपेंड करता है कि हिस्ट-, फैमिली हिस्ट्री कैसा है, कि भाई फैमिली हिस्ट्री में मम्मी या पापा को डस्ट का प्रॉब्लम है जिसकी वजह से उनको अस्थमेटिक अटैक आता था, तो यूजुअली हेरिडेटरी होगा, तो आ, जो पेशेंट है पेशेंट को भी वो चीज़ दिखेगा। बट ये तभी दिखेगा जब वो पेशेंट वो पर्टिकुलर एलर्जन से कांटेक्ट करता है या डस्ट से कांटेक्ट करता है, या फिर आप बोलिए केमिकल कोई उनको एलर्जिक हो उससे कांटेक्ट में रहता है तो ही ये प्रॉब्लम होता है। उसके अलावा दूसरा है इंट्रिंसिक वेराइटी। इसमें फैमिली हिस्ट्री नहीं रहता है, कोई एलर्जिक मटेरियल का फैमिली हिस्ट्री नहीं रहता है। Asthma is of chronic form, तो ये जो होता है ये क्रोनिक फॉर्म में होता है। अब ये क्रोनिक फॉर्म ऐसी चीज़ है कि जिसमें जो ट्रेडिशनल मेडिसिन है वो भी काम नहीं करती, तो इसको ये अस्थमा का जो अटैक है इसको proper properly various kind of medicine as well as various precautionary measure से ट्रीट किया जाता है। तो दो टाइप के हैं, एक्सट्रिंसिक जिसमें फैमिली हिस्ट्री होता है, इंट्रिंसिक में फैमिली हिस्ट्री नहीं होता है एलर्जन का, बट ये क्रोनिक काइंड ऑफ है, और जिसमें फैमिली हिस्ट्री होता है ये थोड़ा एक्यूट काइंड ऑफ होता है। तो bronchial asthma lead to hypoxemia means decrease in arterial oxygen tension. Decrease in arterial oxygen tension means oxygen का लेवल आपके आर्टरीज में कम रहेगा, ठीक है। Bronchial asthma means narrowing of bronchi, और नैरोइंग ऑफ ब्रोंकाई होने की वजह से exchange of gases, carbon dioxide और ऑक्सीजन का जो एक्सचेंज होगा वो कम होगा, जिसके वजह से ऑक्सीजन का जो लेवल है आर्टरीज में कम रहेगा, उसे ही हम बोलेंगे decrease in arterial oxygen tension, जिसे बोलेंगे हाइपोक्सेमिया। उसके बाद है हाइपरकैपनिया। तो हाइपरकैपनिया भी होता है ब्रोंकियल अस्थमा के वजह से, जिसके वजह से आर्टेरियल कार्बन डाइऑक्साइड टेंशन बढ़ता है। क्यों बढ़ता है? क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड हमारे बॉडी से बाहर नहीं निकल रहा है, क्योंकि ब्रोंकाई नैरो हो गया है, ठीक है, बाहर की चीज़ अंदर नहीं आ पा रही और अंदर का चीज़ जो है कार्बन डाइऑक्साइड जो प्रोड्यूस हो रहा है वो बाहर नहीं जा पा रहा है, उसकी वजह से आर्टेरियल कार्बन डाइऑक्साइड टेंशन बढ़ेगा। The prolong hypoxemia cause right ventricular failure. तो हाइपोक्सेमिया अगर प्रोलॉन्ग रहता है तो राइट वेंट्रिकुलर जो हमारा हार्ट है, जो राइट वेंट्रिकल है, वो उसका फेल होने का चांसेस बढ़ जाता है। इसके अलावा अगर हाइपरकैपनिया होता है, जिसकी वजह से कार्बन डाइऑक्साइड हमारे आर्टरीज में बढ़ने लगेगा। तो इसके वजह से सेरिब्रल वासोडाइलेशन होगा। सेरिब्रा, सेरिब्रम जो है हमारे ब्रेन में, वहाँ पे जो ब्लड वेसल जा रही है वहाँ पे वासोडाइलेशन होगा, मेंटल कंफ्यूजन होगा, ट्विचिंग, इसके अलावा ड्राउजीनेस एंड फाइनली कोमा, ये हाइपरकैपनिया के वजह से हो सकता है। अब टाइप्स ऑफ ब्रोंकियल अस्थमा देख लेते हैं। तीन टाइप के ब्रोंकियल अस्थमा रहते हैं क्लिनिकली अगर हम देखें तो फर्स्ट आता है एपिसोडिक फॉर्म। एपिसोडिक फॉर्म को हमने जनरली एक्सट्रिंसिक टाइप वेराइटी बोला ही है। तो ये क्या है, in this form of asthma the patient get acute attack, means acute attack means mild attack जैसा होता है, which are relieved rapidly and completely by bronchodilator drugs. तो एक्यूट अटैक रहता है और एक्यूट अटैक को रैपिडली आराम मिल जाता है अगर ब्रोंकोडायलेटर ड्रग्स को हम लेते हैं, और with no disability in between the attack. अगर ये अटैक आता भी है तो पेशेंट जो है वो थोड़ा कॉन्शियस रहता है, वो मीन्स उसे पता है कि भाई क्या एक्शन लेना है, हमें ब्रोंकोडायलेटर ड्रग लेना है, यानी वो डिसेबल नहीं रहता है। He is able to take bronchodilator drugs, और इसे हम बोलेंगे acute kind of attack of asthma और एपिसोडिक फॉर्म ऑफ अस्थमा। उसके बाद आते हैं स्टेटस अस्थमेटिकस। तो ये स्टेटस अस्थमेटिकस भी जो है ये क्रोनिक और सीवियर टाइप है आपके एक्यूट अटैक का। तो ये एक्यूट अटैक आते हैं बट ये सीवियर होते हैं, परसिस्टेंट होते हैं और does not respond to traditional medicine like adrenaline and aminophylline. Adrenaline और अमाइनोफाइलिन जैसे ट्रेडिशनल ड्रग को ये रिस्पॉन्ड नहीं करते। बट अगर एपिसोडिक फॉर्म है, एक्यूट अटैक है, तो इसमें ये ड्रग काम कर लेते हैं एज अ ब्रोंकोडायलेटर। बट अगर यही चीज़ अगर सीवियर हो जाती है, एक्यूट अटैक ये जो है सीवियर मीन्स कंटिन्यूसली आ रहे हैं और कंट्रोल नहीं हो पा रहे हैं, तो ये अल्टीमेटली एड्रेनालिन और एमिनोफाइलिन लाइक ड्रग्स को भी रिस्पॉन्ड नहीं करते और ट्रेडिशनल मेडिसिन को रिस्पॉन्स नहीं करते। It is associated with respiratory insufficiency और फेल्यूर। अगर इसको प्रॉपरली ट्रीट नहीं किया गया तो ये अल्टीमेटली रेस्पिरेटरी फेल्यूर कर देते हैं, मीन्स रेस्पिरेशन बंद करने का काम करते हैं, जिसके वजह से हमारे बॉडी में जो है ऑक्सीजन सप्लाई बंद हो जाता है और अल्टीमेटली कोमा या फिर डेथ होने का चांसेस बढ़ जाता है। उसके बाद थर्ड फॉर्म है chronic form. In this case there is a persistent dyspnoea and wheeze of variable severity with acute attacks occurring from time to time. तो स्टेटस अस्थमेटिकस के बाद आता है क्रोनिक फॉर्म। ये भी वही काइंड ऑफ अटैक है, status asthmatic kind of, but ये क्रोनिक होता है, इसका सीवियरिटी वेरिएबल काइंड ऑफ रहता है। जो एक्यूट अटैक जो होते हैं ये वेरिएबल सीवियरिटी के रहते हैं, कभी कम सीवियरिटी के रहेंगे, कभी ज़्यादा सीवियरिटी के रहेंगे। मीन्स जो ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन हो रहा है, कभी बहुत ज़्यादा ही कंस्ट्रिक्ट हो जाएगा, कभी थोड़ा कम कंस्ट्रिक्ट होगा, तो जिसकी वजह से जो है वेरिएबल सीवियरिटी के होते हैं और ये अटैक जो है टाइम टू टाइम आते रहते हैं। तो ये थर्ड टाइप ऑफ आपका ब्रोंकियल अस्थमा है। तो तीनों में भी एक्यूट अटैक ही आते हैं, बट उसका जो इंटरवल है वो धीरे धीरे कम होने लगता है और उसमें जो परसिस्टेंट और सीवियरिटी वो बढ़ने लगती है। मीन्स परसिस्टेंट मीन्स ये कंटिन्यूएशन जो है वो बढ़ने लगता है और उनके बीच में जो between time period between attack जो होता है वो कम होने लगता है, जिसके वजह से उसका सीवियरिटी बढ़ने लगता है। अब ट्रीटमेंट क्या है ब्रोंकियल अस्थमा का? The therapy of bronchial asthma includes first elimination of trigger factor. तो जैसा कि मैंने बोला है कि भाई कोई पेशेंट को एलर्जी केमिकल से है या फिर डस्ट से है या फिर कोई और फ्लावर के स्मेल से और सेंट से है, तो फर्स्ट हम क्या करेंगे कि भाई और वो पेशेंट खुद ही केयर लेगा कि भाई मुझे इससे एलर्जी है, प्लीज़ इसको मुझसे दूर रखो, या फिर वो दूर हट जाएगा। तो अस्थमेटिक पेशेंट ने ये एक केयर लेना चाहिए, या फिर हमें अगर पता है कि हमारा फ्रेंड है या कोई फैमिली मेम्बर ये चीज़ से एलर्जिक है तो हमने ही वो केयर लेना चाहिए, जिसकी वजह से वो भी सफ़र ना हो और उसके वजह से हम भी सफ़र ना हो।
Second, avoid respiratory irritant. Respiratory irritant जो होते हैं, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को इरिटेट करने वाले केमिकल्स हो गए, फॉग्स हो गए, लाइक टोबैको स्मोक हो गए। मीन्स टोबैको का स्मोक अगर हम इनहाल कर लेते हैं तो हमें अल्टीमेटली खांसी आने लगती है, तो अल्टीमेटली हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को क्या करती है, इरिटेट करने का काम करती है। जैसे कि अगर आपने पोल्यूशन बोलते हैं हम, जैसे कि अगर बस हो, कार का धुआं हो, अगर अचानक से हमने उसको इनहाल कर लिया तो हमको रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में इरिटेशन होने लगता है, जिसकी वजह से हमें खांसी आती है। खांसी क्यों आती है, ये हमारा सडन उसको रिस्पॉन्स है कि भाई वो हमारे बॉडी से निकल जाए, बट वो म्यूकस मेम्ब्रेन को इरिटेट करता है, जिसके वजह से म्यूकस मेम्ब्रेन में हमारा सिक्रीशन बढ़ने का चांसेस होता है और अल्टीमेटली ब्रोंकाई का जो डायमीटर है वो कम होने का चांसेस होता है। ये दूसरा टाइप है ट्रीटमेंट का। उसके अलावा साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट मीन्स हम जो पेशेंट अगर एंजाइटी में है, फीवर में है, और जिसको सॉरी फीवर नहीं, फियर, कोई चीज़ को डरता है या फिर कोई फोबिया है, तो उसको हम वाया साइकेट्रिस्ट के मदद से एज वेल एज साइकोथेरेपी से उसको हम ट्रीट कर सकते हैं, जिसके वजह से उसे अस्थमेटिक अटैक ना आए। तो ये भी हम थेरेपी दे सकते हैं, जिसका साइकोलॉजिकल हिस्ट्री है या फिर वो डिप्रेशन में है, कोई चीज़ साइकोलॉजिकली पेशेंट को हम बता नहीं सकते कौन से चीज़ से अस्थमेटिक अटैक आ जाए, तो ऐसे पेशेंट को साइकेट्रिस्ट ही अच्छे से हैंडल कर सकते हैं। इसके बाद फोर काइंड ऑफ थेरेपी है ड्रग थेरेपी। ड्रग थेरेपी में एक्यूट अटैक के लिए ब्रोंकोडायलेटर है, अगर इन्फेक्शन हो गया है हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में तो एंटीबायोटिक्स ले सकते हैं। इसके अलावा कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स हम ले सकते हैं, जो कि bronchi as well as your lungs का कैपेसिटी बढ़ाएगा for inhalation as well as excretion of carbon dioxide, inhalation of oxygen के लिए। और उसके अलावा सपोर्टिव मेजर, अगर कोई पेशेंट को ब्रोंकियल अस्थमा हो गया है तो supportive measure like oxygen supply, oxygen cylinder हो गया, या फिर बाकी अदर मेजर्स हो गए, जैसा कि जो ट्रिगर फैक्टर्स है, एलर्जेंस है, उसको वहाँ से दूर हटाना हो गया, तो ये सपोर्टिव मेजर्स हो गए। इसके अलावा डॉक्टर का टीम हो गया, मॉनिटर्स हो गए जो कि मॉनिटर करेंगे उसका ऑक्सीजन लेवल, ये सब सपोर्टिव मेजर और ये सब चीज़ों से हम हमारे ब्रोंकियल अस्थमेटिक पेशेंट को ट्रीट कर सकते हैं। अब ये पार्ट वन में हमने सिर्फ ब्रोंकियल अस्थमा देखा है, पार्ट टू में हम वेरियस टाइप ऑफ अस्थमा और उससे रिलेटेड ड्रग को डिस्कस करेंगे। तो if you like the video then share and subscribe my channel. Thanks for watching. God bless you.